हरिओम मित्रों, ज्ञान मंत्र एवं आयुर्वेद में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है और ईश्वर आप सबका मंगल करे। मित्रों, इस वीडियो में आप सभी को 2024 फरवरी माह के कौन डेट के विषय में जानकारी देंगे और फरवरी का महीना विशेष रूप से सभी राशियों के लिए गर्भधारण में उत्तम महीना रहेगा। उत्तम संतान प्राप्ति योग, पुत्र योग के चांस भी इस माह में सबसे प्रबल बनेंगे। गर्भ की स्थिरता के साथ ही योग संतान सुख भी प्राप्त होगा। मित्रों, इसमें सबसे पहले फरवरी के प्रथम कृष्ण पक्ष की तारीखों के बारे में बताएँगे। तो इसमें एक तारीख कृष्ण पक्ष की सबसे अच्छी तारीख रहेगी। चित्रा नक्षत्र गंड योग दिन रहेगा और इस तारीख में गर्भधारण का समय रात्रि 10 से 2 के बीच रख सकते हैं। इसके बाद 4 और 5 फरवरी की तारीखें भी योग संतान के लिए गर्भधारण में सबसे मुख्य दिन रहेंगे। गर्भ की स्थिरता भी प्रबल योग के साथ बनेगी। चार तारीख में अनुराधा नक्षत्र व्याघात योग दिन रहेगा और इसमें गर्भ धारण का समय रात्रि नौ बजकर पैंतालीस मिनट से तीन के बीच रख सकते हैं। पाँच तारीख में ज्येष्ठा नक्षत्र हर्षण योग दिन रहेगा और इस दिन में कंसीव का समय रात्रि दस बजकर पैंतीस मिनट से दो के बीच का समय सही बनेगा। इसके बाद आठ फरवरी मुहूर्त के अनुसार दिन उत्तम होगा। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र व्यातिपात योग दिन रहेगा और इस दिन में गर्भधारण का समय रात्रि 10 से 3 के बीच रख सकते हैं। इसके बाद 25 तारीख भी योग संतान के लिए मुख्य दिन बनती है। पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र गृति योग दिन रहेगा और इस तारीख में गर्भधारण का समय रात्रि 8 से 12 के बीच रख सकते हैं। इसके बाद फरवरी की अंतिम महीने की तारीखों में 28 फरवरी नक्षत्र के अनुसार प्रभावशाली दिन होगा। गर्भ की स्थिरता के लिए भी विशेष दिन बनता है। चित्रा नक्षत्र वृद्धि योग दिन होगा। इस दिन में कंसीव का समय रात्रि नौ बजकर पच्चीस मिनट से एक बजकर पैंतीस मिनट के बीच रख सकते हैं। इसके बाद फरवरी माह के शुक्ल पक्ष के दिनों को देखें तो इसमें 11 फरवरी, इस दिन में योग और नक्षत्र दोनों प्रभावशाली रहेंगे। मुहूर्त भी प्रबल बनता है। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र शिव योग दिन होगा और गर्भ धारण का समय रात्रि 10 से 2 के बीच रख सकते हैं। 14 तारीख चंद्र शुद्धि मुहूर्त और योगानंद प्रभाव के अनुसार ये तारीख बलवान रहेगी और इस तारीख में शुभ नक्षत्र योग प्रबल रहेंगे। संतान प्राप्ति के लिए गर्भधारण कर सकते हैं। इसमें समय रात्रि दस बजकर पच्चीस मिनट से तीन के बीच का सही बनेगा। सोलह फरवरी नक्षत्र और योग दोनों के प्रभाव अनुसार ये तारीख प्रबल बनती है। कृतिका नक्षत्र इंद्र योग दिन होगा और इस दिन में गर्भधारण का समय रात्रि आठ से दो के बीच रख सकते हैं। इसके बाद 18 और 19 फरवरी की तारीखें भी मुहूर्त प्रबल दिन रहेंगे। पुत्र योग के लिए विशेष रूप से ये दिन प्रभावशाली बनते हैं। 18 तारीख में मृगशीर्षा नक्षत्र विष्कम्भ योग दिन रहेगा। 19 तारीख में आर्द्रा नक्षत्र प्रीति योग दिन होगा। इन दोनों तारीखों में गर्भधारण का समय रात्रि 9 से 1 के बीच ही रख सकते हैं।
इसके बाद 22 फरवरी नक्षत्र के अनुसार ये दिन प्रभावशाली होगा। शुक्ल पक्ष का ये दिन गर्भ की स्थिरता के साथ ही मुख्य दिन बनता है। अश्लेषा नक्षत्र शोभन योग दिन रहेगा और इस दिन में कंसीव का समय रात्रि दस बजकर पैंतीस मिनट से दो के बीच रख सकते हैं। तो मित्रों, ये फरवरी माह के शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष के दिनों की तारीखें थी और अपनी मासिक डेट के अनुसार इन तारीखों में दो से तीन दिनों का प्रयोग करके उत्तम संतान प्राप्ति का योग प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद, शुभ मंगल।